पंडरिया नगरिया निकाय शुत्र अंतरगात कालोनाईजरों के द्वारार राजस्वन नेमों को दरकिनार करते हुए दबंग गई से शहर के भीता प्लांटिंग का कारोबार चल रहा है। डाइवर्शन बैगर नगरिय निकाय से अनुग्य अनुमति के खरीदी विक्री की जा रही है। यहां काफी समय से भू माफ्याओ का होस्ट लापुलंद है। राजस्वन विभाग कोई कारवाई नहीं कर रही है। वहीं पंडरिया शहर में आम चर्चा है कि भू माफ्याओ और जिम्मेवार अधिकारियों के बीच कहीं साथ कार्ट तो नहीं। बता दे। पंडरिया नकरिया निकाय शुत्र अंतरगर वाट प्रमांग 10,11,13,15 पसुचिकित साले के आसपास कुगदूर रोड नया बस स्टैंड के आसपास अवैद प्लांटिंग का कारोबार जारी है। अवैद प्लांटिंग मामले में अभी तक किसी प्रकार की कोई ठोस कारवाई नहीं हुई है। अगर कुछ एक अवैद प्लांटिंग पर कारवाई भी हुई है तो महच कागजी खानापूर्दी कारवाई की गई है। जबकि अवैद प्लांटिंग का काम पिछले एक जल्शो तलाब नदी नालो को पाट कर प्लांटिंग कर नगर पंचायत पंडर्या एवाम राजस्ववभाग से बेगैर अनुग्या अनुमती के खरीदी विक्री कर रहे हैं अब देखना या है कि नगर्य निकाय एवाम राजस्ववभाग के अधिकारियों के द्वारा ऐसे अवेद प्लांटिंग पर क्या करवाई होगी